रवि का दिल धड़क रहा था जब वह अपने कैमरे की वीडियो देख रहा था। वह बार बार देख रहा था, लेकिन कोई भी अद्भुत चीज नहीं थी। नदी का पानी साफ था, किसी भूतिया आवाज की कोई स्पर्श नहीं था। रवि को समझ में नहीं आ रहा था कि वह क्या देखा था। वह अपनी सोच के जोर पर चलता था। उसने दिमाग में से उसी लड़की की आवाज सुनी जो उसे बुला रही थी। उसका दिल फिर से उसी डरावनी आवाज के साथ डगमगाने लगा। इसका मतलब क्या है? रवि ने अपने आप से पूछा। उसने विचार किया कि क्या वह अपने सपनों में हो रहे चीजों को वास्तविकता में उपेक्षित कर रहा था। रवि के दिमाग में एक आवाज आई, उसे वो स्थान फिर से जाना चाहिए, शायद वह अब और कुछ देख पाए। उसने फिर से अपना बैग उठाया और नदी के किनारे की ओर चला। रात का समय था और गांव के लोगों के डरावने किस्से उसके दिमाग में घूम रहे थे। जब रवि नदी के किनारे पहुंचा तो उसने एक अद्भुत दृश्य देखा। नदी का पानी अब लाल नहीं था, बल्कि वह साफ था। उसने एक विशेष तरह की चमक देखी, जैसे कि अंधकार से उसे कुछ नया जीवन मिल गया हो। रवि ने अपना कैमरा निकाला और इसे बूट किया। उसने ध्यान से सभी विवरणों को कैप्चर किया, पानी के रंग, चमक और नदी के किनारे का वातावरण। जैसे ही वह कैमरा बंद करने वाला था, वह अचानक एक और आवाज सुना, रवि, मेरी मदद करो। रवि चौंक गया। क्या यह फिर से उसी लड़की की आवाज थी? उसने चारों ओर देखा, लेकिन किसी को नहीं देखा। कौन है? रवि ने धीरे से पूछा। मैं हूं, तुम्हारी मदद की जरूरत है, आवाज फिर से आई। रवि को अब नया समय था। वह फिर से उस ओर चला जहां से आवाज आ रही थी। यह बार बार हो रहा था, जैसे कि कोई उसे कहीं ले जाना चाह रहा हो।